राजधानी भोपाल में आज शिवराज कैबिनेट की बैठक संपन्न हुई, जिसमें कई अहम प्रस्तावों को मंजूरी दी गई। इन प्रस्तावों में अतिवृष्टि से हुए नुकसान का आकलन समेत जल्द मुआवजा भुगतान का मुद्दा सबसे खास रहा। इसके साथ ही प्रदेश में योग को आंदोलन की तरह पेश करने पर भी बात बनी। इसी पर देखिए हमारी यह खास रिपोर्ट। सीएम शिवराज सिंह चौहान की मौजूदगी में हुई कैबिनेट की बैठक में कई अहम प्रस्तावों को अंतिम रूप दिया गया, जिसकी जानकारी चिकित्सा शिक्षा मंत्री विश्वास सारंग ने दी, जो कि इस प्रकार से है। अतिवृष्टि के नुकसान का होगा आकलन, सर्वे जल्द करने के सीएम ने दिए निर्देश। मकान क्षतिग्रस्त अस्थायी व्यवस्था के दिए निर्देश। योग आयोग के गठन को दी गई मंजूरी। प्रदेश में सात निजी यूनिवर्सिटी को खोलने की दी मंजूरी। बैडमिंटन खिलाड़ी प्रियांशु राजावत को देंगे प्रोत्साहन राशि। दस लाख रुपए प्रोत्साहन राशि देने का लिया गया निर्णय। खदान चलाने की परमिशन को लेकर लिया खास निर्णय। बकायादारों को बकाया राशि जमा करने पर मिलेगी परमिशन। खदान चलाने वालों की बकाया राशि पर ब्याज माफ करने पर बनी सहमति। खाद्य विभाग में कंप्यूटर ऑपरेटर की भर्ती पर लगी मुहर। सत्रह सितंबर पीएम मोदी के जन्मदिन से प्रदेश में चलेगा अभियान। इकतीस अक्टूबर तक चलाया जाएगा हितग्राहियों के लिए विशेष अभियान। केंद्र और राज्य सरकार की योजनाओं को जमीनी स्तर तक पहुंचाने पर हुआ निर्णय। पुराने हेलीकॉप्टर के पार्ट्स को बेचने पर लगी मुहर। कैबिनेट की बैठक में आगामी समय में मध्य प्रदेश स्थापना दिवस मनाने की रूपरेखा को भी अंतिम रूप दिया गया, जिसके अंतर्गत कई प्रतियोगिताएं आयोजित की जाएंगी। Bureau report, MP news, Bhopal.